Hello friends, upsc exam by ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो, आज हम Medieval History का यहाँ पे लास्ट लेक्चर करेंगे islam and sufism के बारे में। तो लास्ट लेक्चर में हमने भक्ति मूवमेंट के बारे में जाना था, अभी हम यहाँ पे sufism, sufi जो मूवमेंट चला था सो इसके बारे में जानेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पे इसके बाद हम यहाँ पे जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स होगी वो हम स्टार्ट करेंगे। उसके बाद हम मॉडर्न और ज्योग्राफी की जो क्लासेस होंगी वो रेगुलर यहाँ पे साथ में चलेंगी। क्लियर है? तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं। तो ये टॉपिक्स हम यहाँ पे कुछ कवर करने वाले हैं, ये sufism के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे की पॉइंट्स देख लेते हैं sufism के बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सो शेख, पीर या मुर्शिद, तो यहाँ पे ये कौन होते हैं? यहाँ पे जो स्पिरिचुअल टीचर्स होते हैं सो उन्हें बोला जाता है। यहाँ पे शेख बोला जा सकता है, पीर बोला जाता है, टीचर बोला जाता है, ठीक है, मास्टर भी कहा जाता है यहाँ पे। उसके बाद खलीफा, खलीफा क्या होता है? यहाँ पे सक्सेसर्स होते हैं, ठीक है, उत्तराधिकारी जो होते हैं। तो यहाँ पे इस्लाम जो क्लास इलेवेंथ का आई थिंक फोर्थ या सिक्स चैप्टर होगा, ठीक है, उसमें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है यहाँ पे इस्लाम के बारे में। तो मुरीद, मुरीद यहाँ पे क्या होते हैं? यहाँ पे जो शिष्य होते हैं, जो डिसाइपल्स होते हैं, उन्हें बोला जाता है। समा, समा किससे बोला जाता है? यहाँ पे जो म्यूजिकल, जो यहाँ पे जो रेसिटल होते हैं, मतलब जो संगीत समारोह होता है उसे बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पे तसव्वुफ, तो यहाँ पे इसे sufism, ठीक है, यहाँ पे बोला जाता है। उसके बाद कानका, कानका क्या होता है? यहाँ पे एक सेंटर जो इनका जो होता है यहाँ पे, जहाँ पे सभी आके मिलते हैं यहाँ पे, सो इनका एक इंस्टीट्यूट यहाँ पे देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे धर्मशाला होती है, ठीक है, तो उसी प्रकार से यहाँ पे कानका यहाँ पे होता है। उसके बाद रक्षा, तो यहाँ पे डांस। उसके बाद जियारत, जियारत क्या होता है? यहाँ पे जो सूफी संतों की जो कब्र होती है यहाँ पे, ठीक है, जो तीर्थ यात्राएं करती हैं तो उसे बोला जाता है। उसके बाद जिक्र ए तौबा, तो यहाँ पे क्या होता है कि हर समय यहाँ पे जो अल्लाह का यहाँ पे सिमरन करना, ठीक है, जिक्र, सो दिस वन। उसके बाद इंसान ए कामिल, तो यहाँ पे जो ह्यूमन होते हैं जो हर चीज में अच्छे होते हैं, ठीक है, तो उन्हें बोला जाता है यहाँ पे इंसान ए कामिल, ठीक है, एक परफेक्ट ह्यूमन। उसके बाद फना, फना क्या होता है यहाँ पे कि मरने से पहले एक बार मर जाना, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जब आप अल्लाह के प्रति, ईश्वर के प्रति यहाँ पे अगर आप उन्हें पाना चाहते हैं तो उनकी जो भक्ति होती है, जो इन्होंने रास्ता बताया था sufism, ठीक है, sufi movement जो चलाते हैं, इन्होंने जो रास्ता बताया था कि बिल्कुल ही खो जाओ यहाँ पे, ठीक है, तो आगे हम देखेंगे यहाँ पे। उसके बाद वहादत उल वजूद, तो यहाँ पे one god for the entire universe, universe, तो ये बात यहाँ पे कही गई थी। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, तो नेक्स्ट यहाँ पे sufism के बारे में देख लेते हैं। सो यहाँ पे एक लिबरल रिफॉर्म जो मूवमेंट यहाँ पे चलाया गया था, इस्लाम के अंदर ही चलाया गया था। क्लियर है?
मतलब कि जो मुस्लिम थे जो इस्लाम को यहाँ पे जो फॉलो करते थे, जो इनका धर्म है यहाँ पे, उसी में यहाँ पे एक sufism यहाँ पे चलाया गया था। तो इस्लामिक यहाँ पे मिस्टिसिज्म यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे एक रहस्यवाद देखने को मिलेगा। सो इसका जो ओरिजिन हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, वो पर्शिया में इसका ओरिजिन हुआ था sufism का। तो यहाँ पे तीन स्टेजेस देखने को मिलेंगी। पहली स्टेज कानका यहाँ पे टेंथ सेंचुरी में देखने को मिलेगी, जिसे एज ऑफ गोल्डन मिस्टिसिज्म के नाम से भी जाना जाता है। सेकंड स्टेज तरीका देखने को मिलेगा, इलेवन टू फोर्टीन सेंचुरी तक चला था। यहाँ पे मेनली एक इंस्टीट्यूट यहाँ पे बन चुके थे sufism के, ठीक है। तो यहाँ पे थर्ड जो स्टेज थी वो तरीफा, तो यहाँ पे फिफ्टीन सेंचुरी ऑनवर्ड यहाँ पे चला था। sufism जो था ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका था इस समय में। तो यहाँ पे इन्होंने जितने भी यहाँ पे ये जो धार्मिक कट्टरता थी यहाँ पे उस चीज़ को यहाँ पे नेग्लेक्ट कर दिया, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया sufism, ठीक है, ये वालों ने। तो ये बोलते थे कि यहाँ पे पांच टाइम जो नमाज पढ़नी होती है या रोज़ा रखने होते हैं, तो ये जो कॉम्प्लेक्स सिस्टम है हमें इसे फॉलो करके यहाँ पे जैसे एक ह्यूमन है और एक यहाँ पे जो गॉड है, तो यहाँ पे अगर तो इतना यहाँ पे हम कॉम्प्लेक्सिटी लेके आएंगे यहाँ पे कि अल्लाह तक तभी यहाँ पे पहुँचा जा सकता है, जो एक सुपर नेचुरल पावर है उनके दर्शन किए जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इनके द्वारा कहा गया था कि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, तो इन्होंने एक सिंपल सा सीधा रास्ता यहाँ पे बताया था। इन्होंने कहा था कि इस प्रकार से आपको कुछ भी यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है कि फाइव टाइम्स यहाँ पे नमाज पढ़नी ज़रूरी है या रोज़ा रखने ज़रूरी है, तो ये इन सभी बातों के बारे में यहाँ पे बताया गया था। तो इन्होंने कहा था कि यहाँ पे गॉड के प्रति लव होना चाहिए, डिवोशन यहाँ पे, ठीक है, होनी चाहिए, और यहाँ पे कंपैशन होनी चाहिए जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं, ठीक है, यहाँ पे दया भावना होनी चाहिए, उनके प्रति करुणा होनी चाहिए, तो तभी यहाँ पे वो अल्लाह को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये रास्ता इनके द्वारा बताया गया था। यहाँ पे जो अलग अलग धारणाएं बनी हुई थी यहाँ पे कॉम्प्लेक्स रिलीजन यहाँ पे इस्लाम को लेके, तो उनसे यहाँ पे ये बिल्कुल ही अलग थे यहाँ पे। तो इस्लाम और sufism के बारे में, ठीक है, sufism के बारे में हमने जाना भी, तो यहाँ पे देख लेते हैं। सो इस्लाम यहाँ पे जो प्रोपागेट यहाँ पे इनके द्वारा जो प्रचार किया गया था वो स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म का यहाँ पे किया गया था, मतलब कि एक ईश्वरवाद, ठीक है, एक यहाँ पे अल्लाह यहाँ पे, तो इनके द्वारा एक चीज़ यहाँ पे बताई गई थी और उसमें यहाँ पे बहुत सारे इनके द्वारा जो रिचुअल्स यहाँ पे लाए गए थे, ठीक है, मतलब कि एक बिल्कुल ही कॉम्प्लेक्स यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाई गई थी। तो एट्थ एंड नाइन्थ सेंचुरी में जो रिलीजियस स्कॉलर्स थे यहाँ पे, उन्होंने जो होली लॉ था यहाँ पे शरिया, ठीक है, जो डेवलप यहाँ पे किया गया था यहाँ पे उनके द्वारा, और यहाँ पे जो थियोलॉजी थी यहाँ पे इस्लाम, तो ये सब कुछ इनके द्वारा विकसित या डेवलप किया गया था एट्थ एंड नाइन्थ सेंचुरी के दौरान। तो sufism यहाँ पे इनके द्वारा जो हाईलाइट किया जाता है, ठीक है, अभी मैंने बताया जैसे कि लव हो गया या डिवोशन हो गया यहाँ पे, तो गॉड के प्रति ये चीज़ें होनी चाहिए, तभी यहाँ पे गॉड को आप अल्लाह को यहाँ पे आसानी से प्राप्त कर सकते हैं।
तो यहाँ पे सूफीज जो हैं यहाँ पे ये मानवता की सर्विस में भी यहाँ पे विश्वास रखते हैं कि अगर तो आप यहाँ पे ह्यूमंस की यहाँ पे सर्विस मतलब कि उनकी सेवा भावना यहाँ पे बिल्कुल सही ये मन से यहाँ पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे इट मीन्स आप यहाँ पे ईश्वर अल्लाह की यहाँ पे भक्ति कर रहे हैं। तो उनके अनुसार यहाँ पे लव ऑफ गॉड का मतलब क्या है, लव ऑफ ह्यूमैनिटी, ठीक है, मतलब कि मानवता के प्रति प्रेम ही यहाँ पे अल्लाह के प्रति प्रेम है। तो ये बात यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई। तो सूफीज के बारे में यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स रिचुअल्स यहाँ पे या कोड ऑफ बिहेवियर्स यहाँ पे जो मुस्लिम्स के द्वारा यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए गए थे यहाँ पे, उन सभी को यहाँ पे रिजेक्ट करा गया था, ठीक है। जैसे नमाज पढ़ना हो गया या रोजा रखना हो गया और भी बहुत सारी जो चीज़ें यहाँ पे मुस्लिम्स में, ठीक है, तो इन सभी का यहाँ पे विरोध इनके द्वारा किया गया था। तो इन्होंने जस्ट सिंपल सा रास्ता यहाँ पे बताया था। तो इनके द्वारा यहाँ पे बताया गया कि जो ईश्वर है अगर उसे यहाँ पे आप मिलना चाहते हैं, उसे प्राप्त करना चाहते हैं, जैसे कि एक जो प्रेमी होता है वो अपनी प्रेमिका से यहाँ पे मिलता है बिना किसी की परवाह किए हुए, ठीक है, तो इसी प्रकार का यहाँ पे एक रिलेशन होना चाहिए एक ह्यूमन के बीच में और एक गॉड के बीच में। तभी अगर तो इस प्रकार का प्रेम यहाँ पे होगा तभी आप यहाँ पे ईश्वर अल्लाह को यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी। सो सूफीज यहाँ पे बिलीव करते हैं कि अपने जो हर्ट है इसे ट्रेन किया जा सकता है यहाँ पे कि पूरे विश्व को यहाँ पे एक न, अलग नजरिए से देखना। तो यहाँ पे किस, यहाँ पे जिक्र हो गया, क्षमा हो गया, राक्स हो गया, ठीक है, तो इनके थ्रू यहाँ पे तो ये मैं बता चुका हूँ यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अभी हमने लास्ट में देखे थे। इसके बाद यहाँ पे जो सूफीज हैं तो यहाँ पे एक अलग अलग ऑर्डर्स में यहाँ पे आए थे, एक इनका अलग अलग सिलसिला था यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे जो टीचर्स होते हैं, जो मास्टर्स होते हैं, उनका सभी का यहाँ पे जो पढ़ाने का जो वे होता है, यहाँ पे बताने का जो वे होता है, वो बिल्कुल यहाँ पे अलग अलग होता है, ठीक है। जो उनका एक यहाँ पे उन्हें एक ऑर्डर यहाँ पे बोला जाएगा, ठीक है, ऑर्डर या सिलसिला, मतलब कि जो इसका मतलब होता है कि जो एक स्पिरिचुअल जेनोलॉजी होती है सूफी टीचर्स की, ठीक है। तो सभी का यहाँ पे मेन मकसद क्या है यहाँ पे कि ह्यूमन और गॉड को यहाँ पे मिलाना, ठीक है, यहाँ पे तो लेकिन यहाँ पे जो सभी के रास्ते होते हैं वो अलग अलग होते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो समझाने का जो वे होता है या बताने का जो वे होता है यहाँ पे वो अलग अलग यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे हर कोई यहाँ पे एक अलग अलग मेथड्स यहाँ पे फॉलो कर रहा था, यानी कि जिसे तरीका, ठीक है, तो यहीं से वर्ड आया ये तरीका यहाँ पे। तो अलग अलग यहाँ पे तरीके यहाँ पे फॉलो किए जा रहे थे, यहाँ पे इनकी जो इंस्ट्रक्शन थी यहाँ पे या रिचुअल जो प्रैक्टिसेस थी, ठीक है, यहाँ पे सभी में यहाँ पे देखने को मिलेगा, हिंदू में भी देखने को मिलेगा, मुस्लिम्स में भी देखने को मिलेगा, क्रिश्चियनिटी में भी देखने को मिलेगा, सभी धर्मों में देखने को मिलेगा। जस्ट यहाँ पे सभी का मकसद एक है कि किस प्रकार से ह्यूमन और गॉड को यहाँ पे मिलाना है, कि इनके बीच में एक संपर्क जो कनेक्शन है वो किस प्रकार से यहाँ पे जनरेट करना है। सभी का यहाँ पे मेन कारण, जो मेन कार्य है वो यही है, जस्ट रास्ते अलग अलग हैं सभी के। क्लियर है।
तो यहाँ पे एन अकबरी में यहाँ पे 14 सिलसिले यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। तो यहाँ पे जो sufism है इन्हें यहाँ पे बेसिकली जो देखा जाएगा कि दो हिस्सों में यहाँ पे डिवाइड किया जाता है। एक तो यहाँ पे बेशहरा होता है, एक बाशारा होता है। मतलब कि बेशारा होता है जो कि शरिया लॉ के जो अगेंस्ट होते हैं, और यहाँ पे जो बाशारा होता है यहाँ पे ये शरिया लॉ के फेवर में होता है। बाशहरा में यहाँ पे देखने को मिलेगा कि यहाँ पे ये जो इस्लाम को यहाँ पे फॉलो करते हैं यहाँ पे, और जो यहाँ पे जो सिलसिला या जो ऑर्डर देखने को मिलेंगे, यहाँ पे जो एक संत होता है यहाँ पे जो उनके द्वारा यहाँ पे स्थापना की जाती है और उसके बाद जो आगे उसके डिसाइपल्स होते हैं उनके द्वारा कंटिन्यू किया जाता है। जैसे कि let's suppose कि यहाँ पे जो एक संत या जो एक यहाँ पे मास्टर या पीर हैं उनके द्वारा यहाँ पे कोई भी एक पोएम या एक कोई स्टोरी लिखी गई यहाँ पे, ठीक है, तो आगे जो उनके डिसाइपल्स होंगे तो वो क्या करेंगे यहाँ पे इसे फॉलो करते हुए यहाँ पे स्टोरी को, मतलब कि यहाँ पे जो एक ह्यूमन और गॉड के बीच में किस प्रकार से यहाँ पे कनेक्शन जो है उसे जोड़ा जा सकता है, ठीक है, कनेक्ट किस प्रकार से दोनों को किया जाता है। तो यहाँ पे इसी चीज़ को यहाँ पे फॉलो करते हुए इसे आगे कंटिन्यू करते हुए उनके द्वारा कुछ यहाँ पे ऐड अप किया जाता है, मतलब कि और ज़्यादा सिंप्लीफाई करने के लिए, ठीक है, तो नई नई चीज़ें यहाँ पे जोड़ी जाती हैं। तो इसी प्रकार से यहाँ पे ये सिलसिला यहाँ पे चलता रहता है, क्लियर है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे चिश्ती सिलसिला देखने को मिलेंगे, सुहारवर्दी सिलसिला देखने को मिलेंगे, कदारिया सिलसिला देखने को मिलेंगे एक्सेट्रा, ठीक है, मतलब कि बहुत सारे यहाँ पे देखने को मिलेंगे 14। तो इन्हीं के बारे में हम देखेंगे नेक्स्ट। तो उसके बाद बेशहरा, मतलब कि यहाँ पे कि जो इस्लाम के जो लॉ होता है यहाँ पे शरिया, उसे फॉलो नहीं करते हैं, तो इन्हें यहाँ पे मस्त कलंदर्स या मलंग्स या हैदरीज के नाम से भी जाना जाता है। सो यहाँ पे एक वॉन्डरिंग संत होते हैं जिन्हें बाबाज के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे जो रिचुअल्स हैं यहाँ पे उन्हें इग्नोर किया जाता है, ठीक है, जो रिचुअल्स यहाँ पे इस्लाम में यहाँ पे बनाए गए हैं, जिस प्रकार के यहाँ पे नमाज पढ़ना हो गया, रोजा रखना हो गया, ठीक है, तो दिस वन। तो बहुत सारे जो सूफीज है ये सेंट्रल एशिया से आए थे, यहाँ पे हिंदुस्तान में यहाँ पे सेटल हुए और यहाँ पे इनके द्वारा जो sufi सेंटर्स है यहाँ पे जैसे खानकाज हो गया या हॉस्पाइस हो गया, ठीक है, तो ये यहाँ पे इनके द्वारा इस्टेब्लिश करे गए थे। तो यहाँ पे एक स्पिरिचुअल मैटर के ऊपर डिस्कशन करना, ठीक है, तो यहाँ पे तो ये सभी चीज़ें, म्यूज़िक सुनना हो गया, डांस सेशन हो गया, तो ये सब कुछ यहाँ पे जो एक सेंटर्स यहाँ पे इनके हुआ करते थे यहाँ पे रखे जाते थे, ठीक है। तो म्यूज़िक भी ये बहुत ज़्यादा शौकीन हुआ करते थे सूफीज, ठीक है, तो आई होप आपको इनके बारे में पता ही होगा। सो playlist आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। सो फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर जो पेजेस आप उन्हें भी फॉलो कर सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं चिश्ती सिलसिला। तो यहाँ पे जो उसकी स्थापना की गई थी वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा की गई थी 1142 से लेके 36 यहाँ पे टाइम पीरियड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि इनके द्वारा जो फर्स्ट खानका यहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया था वो अजमेर में किया गया था। सो दिस वन इस प्रकार का। तो इनके द्वारा यहाँ पे जो काम किया गया था, जो पूरा सेक्शन था यहाँ पे सोसाइटी का, ठीक है, और यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे जो सक्सेसर्स यहाँ पे थे यहाँ पे चिश्ती सिलसिला के, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, तो ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सो इसके बारे में हमने यहाँ पे दिल्ली सल्तनत में भी देखा था, यहाँ पे दिल्ली सल्तनत में स्लेव डायनेस्टी में, ठीक है। तो अगर आपको कुछ पता है तो हमने क्या देखा था वो नीचे आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है। उसके बाद ख्वाजा फरीदुद्दीन शक शकरगंज, ठीक है, तो यहाँ पे बाबा फरीद भी इन्हें बोला जाता है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे निजामुद्दीन औलिया, सो महबूब ए इलाही, ठीक है। उसके बाद नसीरुद्दीन मोहम्मद, तो यहाँ पे चिरागे दिल्ली, तो यहाँ पे इन्हें इस नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे चिश्ती सिलसिला जो थे यहाँ पे, तो आगे इन्हें कंटिन्यू जो इनके द्वारा किया गया था। उसके बाद यहाँ पे सुहरवर्दी सिलसिला के बारे में देख लेते हैं। सो शेख बहादुद्दीन जकारिया, तो इनके द्वारा भारत में स्थापना करी गई थी इसकी। तो यहाँ पे सबसे पहले जो स्थापना की गई थी वो बगदाद में स्थापना की गई थी। किनके द्वारा की गई थी? शेख शाहियाब उद्दीन सुहरवर्दी, तो इनके द्वारा यहाँ पे ये स्थापना करी गई थी सबसे पहले बगदाद में। क्लियर है। तो पहला खान का इनके द्वारा जो खोला गया था वो मुल्तान में खोला गया था। तो आप इस प्रकार का यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे मूव करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे सदन उद्दीन आरिफ, उसके बाद यहाँ पे रुकान उद्दीन, उसके बाद शेख नूरुद्दीन, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखने को मिलेंगे आगे इनके जो सक्सेसर्स जो थे। उसके बाद कदारिया सिलसिला की बात करें तो यहाँ पे ये जो शाह नमातुल्ला, तो इनके द्वारा यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था पंजाब में, ये बहुत ज़्यादा प्रचलित रहा था, यहाँ पे पॉपुलर रहा था। क्लियर है। तो उसके बाद हम नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे प्रिंसिपल्स देख लेते हैं sufism के। सो यूनिटी ऑफ गॉड, जो इसके ऊपर यहाँ पे फोकस करा गया इनके द्वारा। तो इनका यहाँ पे ओपिनियन था कि गॉड यहाँ पे एक है, यहाँ पे उन्हीं में यहाँ पे एक पक्का यहाँ पे विश्वास होना चाहिए, यूनिटी ऑफ द गॉड यहाँ पे सब जगह यहाँ पे प्रेजेंट है वो। और यहाँ पे वो सिर्फ मंदिर या मस्जिद तक ही सीमित नहीं है, तो वो यहाँ पे सभी के दिल में है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात बोलेगी। उसके बाद यहाँ पे प्योरिटी ऑफ द हार्ट के ऊपर यहाँ पे जोर पाया गया इनके द्वारा कि जो सूफी संत है उनके द्वारा यहाँ पे एम्फेसिस पाया गया प्योरिटी ऑफ द हार्ट इसके ऊपर। तो इनके द्वारा यहाँ पे कि कभी भी ये नहीं मानते थे कि यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा कठोरता यहाँ पे अगर है, जैसे कि नमाज यहाँ पे पांच टाइम पढ़ना हो गया या रोजा रखना हो गया या कोई अदर रिचुअल्स है, ये इन्हें यहाँ पे नेग्लेक्ट करते थे, इन्हें रिजेक्ट इनके द्वारा किया गया था। सो, यहाँ पे इनके द्वारा जो फोकस किया गया था कि यहाँ पे माइंड प्योर होना चाहिए, हार्ट प्योर होना चाहिए, ठीक है, तो तभी यहाँ पे मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है यहाँ पे।
क्योंकि जो अल्लाह है वो कहाँ पे रहते हैं, वो एक सच्चे मन में रहते हैं, सभी इंसानों में रहते हैं यहाँ पे, लेकिन दिल साफ होना चाहिए यहाँ पे, क्लियर है, अगर उन्हें यहाँ पे प्राप्त करना चाहते हो तो। तो ये बात यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी। उसके बाद यहाँ पे बिलीव इन गुरु या मुर्शद, तो यहाँ पे जो मुर्शद या गुरु या पीर, ठीक है, जो ये होते हैं यहाँ पे, सो यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्लेस यहाँ पे रखी गई है sufism में। सो sufism में यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपलसरी है मुर्शद का होना, क्योंकि बिना उनके यहाँ पे कोई भी मोक्ष या मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकता। सो सूफीज यहाँ पे इस वर्ल्ड में यहाँ पे एक शिप की तरह है जो कि बिल्कुल ही एक अंधेरे में है। यहाँ पे वो जो किश्ती है वो एक अंधेरे में है, तो यहाँ पे जो एक आम इंसान है वो यहाँ पे उसे पार नहीं कर सकता यहाँ पे, जब तक कि यहाँ पे एक मुर्शिद ना हो, मतलब कि एक गुरु या एक पीर ना हो, तो वो उसे यहाँ पे इस रास्ते से यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे उनकी जो नॉलेज है यहाँ पे वही एक रास्ता यहाँ पे दिखाते हैं, तभी वो अपने जो गोल्स हैं वो अचीव कर सकते हैं। उसके बाद डिस्ट्रक्शन ऑफ द प्राइड, तो sufi संत के ऊपर यहाँ जो इनके द्वारा इस चीज़ के ऊपर भी एम्फसाइज किया गया कि यहाँ पे जो किसी भी व्यक्ति का जो एक प्राइड है यहाँ पे इस चीज़ को छोड़ना पड़ेगा, अगर तो आप यहाँ पे अल्लाह को यहाँ पे देखना चाहते हो, महसूस करना चाहते हो, प्राप्त करना चाहते हो। तो यहाँ पे तो उनके द्वारा जो उनकी जो इच्छाएं हैं उसके ऊपर यहाँ पे काबू पाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और यहाँ पे जो सैल्वेशन है तभी यहाँ पे मिल सकेगी। उसके बाद यहाँ पे emphasize of the devotion of the Allah, तो यहाँ पे बिलीव करा गया कि यहाँ पे जब तक कि कोई भी यहाँ पे जो गॉड के प्रति जो डिवोशन है तो उसमें बहुत ज़्यादा डीपली यहाँ पे नहीं जाता। जैसे कि यहाँ पे मैंने एग्जांपल लास्ट में बताई थी कि जैसे कि एक जो प्रेमी है, ठीक है, प्रेमिका से यहाँ पे जब मिलते हैं, मतलब कि जो उनके बीच में जो प्रेम होता है, इस प्रकार का अगर प्रेम यहाँ पे ह्यूमन और गॉड के बीच में देखने को मिलेगा, ठीक है, डीप लव, तभी यहाँ पे प्राप्त यहाँ पे किया जा सकता है अल्लाह को, ठीक है। तो अगर आपको नोट्स चाहिए बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे, नीचे कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर गिवन है, आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे गो गुड डीड्स, मतलब कि अच्छे कार्य यहाँ पे होने चाहिए। सो जो मनुष्य है वो ईश्वर को, अल्लाह को यहाँ पे तभी प्राप्त कर सकता है कि अगर उसके जो कर्म है वो अच्छे होंगे, तो मनुष्य और ईश्वर के बीच में जो एक खाई, जो बहुत बड़ी यहाँ पे खाई बन चुकी है, उसे यहाँ पे जो उसके जो अच्छे कार्य होंगे तो वो उसे धीरे धीरे कम करते जाएंगी। क्लियर है, तभी यहाँ पे प्राप्ति होगी। उसके बाद ब्रदरहुड ऑफ मैनकाइंड, तो यहाँ पे जो सूफीज हैं उनके द्वारा यहाँ पे डिक्लेयर किया गया कि जितने भी यहाँ पे लिविंग बींग्स हैं वो सभी यहाँ पे अल्लाह के बच्चे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसी प्रकार से सभी क्या है यहाँ पे ब्रदर्स हैं यहाँ पे एक दूसरे के, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी जो अच्छा या बुरा नहीं है उनके लिए, तो यहाँ पे सभी को एक दूसरे के प्रति जो नफरत है उसे यहाँ पे त्यागना पड़ेगा। और यहाँ पे जो कि ह्यूमन बीइंग से प्रेम नहीं करते तो वो कभी भी ईश्वर या अल्लाह को प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई है। उसके बाद सेल्वेशन की अगर बात करें, मुक्ति, तो यहाँ पे जो सूफीज का बिलीव है कि यहाँ पे अगर सेल्वेशन अगर चाहते हो, प्राप्त करना चाहते हो तो किस प्रकार से मिलेगी। पहला यहाँ पे डिवोशन टू गॉड, यहाँ पे कि जो भगवान की भक्ति करना हो गया। दूसरा यहाँ पे ट्रू सर्विस, यहाँ पे सच्ची सेवा, और तीसरा नॉलेज अबाउट द गॉड, यहाँ पे भगवान के प्रति, ईश्वर के प्रति या अल्लाह के प्रति यहाँ पे ज्ञान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो फोर्थ क्या है यहाँ पे लव ईच अदर, एक दूसरे से प्र, के प्रति यहाँ पे प्रेम होना चाहिए। One must not take pride about anything, किसी भी किसी की चीज़ के ऊपर यहाँ पे घमंड या गर्व नहीं करना चाहिए। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी। सो लास्ट क्या है यहाँ पे लव फॉर म्यूजिक। तो नो डाउट यहाँ पे जो एक सिंपल लाइफ तो ये जिया करते थे यहाँ पे जो sufi थे, लेकिन इनका जो प्रेम जो था वो म्यूजिक के प्रति भी बहुत ज़्यादा था। मतलब कि ये मानते थे कि अगर कोई भी यहाँ पे म्यूजिक सुनता है तो यहाँ पे गॉड, यहाँ पे जो अल्लाह है यहाँ पे उनका यहाँ पे जन्म होता है उनके भीतर, ठीक है। तो धीरे धीरे वो यहाँ पे जो लव है यहाँ पे गॉड के प्रति वो बढ़ता जाता है, यहाँ पे और ज़्यादा गहरा होता रहता है। तो जो म्यूज़िक है इसे ये बहुत ज़्यादा पसंद किया करते थे। क्लियर है। सो आई होप आपको यहाँ पे sufism के बारे में समझ में आया होगा। सो डिटेल में हमने सब कुछ यहाँ पे कवर किया जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है यूपीएससी मेंस के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो Medieval History ये खत्म होती है। सो नेक्स्ट हम Modern History देखेंगे आफ्टर यहाँ पे क्लास इलेवन ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स कंप्लीट करने के बाद। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना है, यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic.